नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल bed exam पर। और आज इस वीडियो में डिस्कस हम कर रहे हैं लीनियर और branch programming in learning environment. जी हाँ दोस्तों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका पीडीएफ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जस्ट मैं आपको ब्रीफली थोड़ा एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि ये वीडियो हमने ऑलरेडी पहले डिस्कस किया हुआ है, इस कंटेंट को पहले हमने पढ़ा हुआ है। तो जस्ट मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि ये जो वीडियो है, यानी कि ये जो वीडियो में आपको जो कंटेंट मैं आपको शेयर कर, ये आपके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप उठाकर प्रश्न देख लीजिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं कि ब्रांच प्रोग्रामिंग क्या है, लीनियर प्रोग्रामिंग क्या है, या इनके बीच में अंतर क्या है। तो अगर आपको इनके बारे में डिटेल में स्टडी करनी है, आपको डिटेल में समझना है, तो इस वीडियो को आप देखिए। साथ ही साथ इस पीडीएफ को भी जो मैं इसके साथ इस वीडियो में अटैच कर रहा हूँ, इसके लिंक के डिस्क्रिप्शन में आप प्लीज़ उसको भी यूज़ करिए। बट मैं आपसे बार बार सजेशन यही देता हूँ, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट भी यही करता हूँ कि सिर्फ पीडीएफ डाउनलोड करके अगर आपको समझ में आ जाता तो हम इतने सारे किताबों से भी चीज़ों को समझ सकते हैं। तो मैं ऐसा नहीं कह रहा कि बिल्कुल जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल एकदम से आपको परफेक्ट बना देंगे, लेकिन चीज़ों को मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बेहतर तरीके से समझाऊँ। तो प्लीज़ वीडियो भी देखिए और पीडीएफ के साथ देखिए ताकि आपको चीज़ें ठीक से समझ में आए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, फटाफट से देखते हैं कि भाई है क्या, किसने दिया, किसने बनाया और क्या है ये लीनियर और ब्रांच प्रोग्रामिंग। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों कि अगर हम लोग बात करते हैं इसकी linear programming method की, सबसे पहले यही आया, उसके बाद में आपकी जो है ब्रांच प्रोग्रामिंग। इसका क्रेडिट जो है बी एफ स्किनर जी को जाता है। स्किनर जिनको कि हम लोग सब जानते हैं ऑपरेंट कंडीशनिंग से जुड़े हुए हैं। So the credit of linear programming goes to B F Skinner. And linear programming style is related to operant conditioning. Operant conditioning states that human behavior is shaped through suitable reinforcement to the responses. तो लीनियर प्रोग्रामिंग क्या कहती है ये आपकी कि अगर हम किसी भी लर्नर को अगर एक समय समय पर टाइम टू टाइम एक सही गाइडेंस और सही कंटेंट दें, सही लर्निंग प्रोवाइड करें, एक लर्निंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें, तो जो चीज़ें हम उसको सिखाना चाहते हैं, हम कुछ भी अगर उसको सिखाना चाहते हैं तो हम उसे सिखा सकते हैं। यानी कि आ, सीखने का एक इन्वायरमेंट क्रिएट करना है, सीखने के लिए सही मोटिवेशन प्रोवाइड करना ही लीनियर प्रोग्रामिंग का बेसिस है। This method tells that a certain direction can be given to human behavior. For this purpose, activities needed to be divided in small parts and make their analysis. It is a gradual process and the responses are conditioned in a step by step manner. तो लीनियर प्रोग्रामिंग में क्या कहते हैं, लीनियर प्रोग्रामिंग का बेसिस यही है कि यहाँ जो भी सिखाई जा रही हैं चीज़ें, अगर एक लर्नर को कुछ चीज़ें सिखाई जाती हैं, और ये linear programming method, branch programming method जो हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, ये क्लासरूम टीचिंग में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। ख़ासतौर पे छोटे बच्चों की टीचिंग के लिए तो ये बहुत ही इफेक्टिव होती है। आपने देखा होगा छोटे बच्चों को सबसे पहले जो है स्लैंटिंग लाइन सिखाई जाती है, फिर आपकी स्लीपिंग लाइन सिखाई जाती है, फिर सर्कल बनाना सिखाया जाता है, फिर उनको डॉट डॉट करके ए और बी और सी लिखना सिखाया जाता है या क ख ग सीखना सिखाया जाता है। फिर वो धीरे धीरे अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाते हैं, शब्दों को जोड़कर वाक्य बनाते हैं। तो ये ग्रेजुअल प्रोसेस होता है। जब तक बच्चा जो है स्लैंटिंग लाइन बनाना ठीक से नहीं सीख जाता, वो अक्षर नहीं बना पाता। तो linear programming method के माध्यम से ही स्कूल में शिक्षा दी जाती है, ख़ास तौर पे छोटे बच्चों को। तो ये बहुत ही प्रभावी तरीका है कि एक एक करके छोटी छोटी चीज़ों में जब बच्चा महारत हासिल कर लेता है, एक्सपर्ट हो जाता है, तब वो धीरे धीरे चीज़ों को सीखता है। मैं आपको उदाहरण देता हूँ कि जैसे देखिए, आप स्कूल में आपने देखा होगा कि बच्चा पहले एक लाइन खींचता है, फिर ये दूसरी लाइन खींचना सीखता है, फिर वो इस तरह से तीसरी लाइन खींच के ए बनाना सीखता है, फिर उसे छोटे छोटे इस तरह से बूंदा बूंदों इस तरह से बूंदों को जोड़ना सिखाया जाता है, फिर वो बी बनाता है और फिर वो धीरे धीरे इस तरह से बी बनाना सीखता है। तो जब ए बना लेता है तो उसे बी बनाने की महारत हासिल होती है, फिर बी के बाद सी। तो धीरे धीरे यानी कि लीनियर स्टेप्स में एक एक करके ए के बाद बी, बी के बाद सी। ऐसा नहीं कि ए बी सी डी एक ही बार सिखा दिया, ऐसा भी नहीं कि ए टू जेड में ए सिखा दिया फिर कहीं जेड सिखा दिया कहीं के सिखा दिया, ऐसा नहीं होता। ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, इस तरह से लीनियर स्टेप्स में सीखते हैं हम। तो लीनियर प्रोग्रामिंग भी कुछ ऐसा ही है कि यहाँ पे जो भी लर्निंग दी जाती है linear programming method में, जब भी कुछ सिखाई जाती चीज़ें तो यहाँ पर लर्निंग जो होती है छोटे छोटे फ्रेम्स में होती। जब आप पहला फ्रेम सीख लेते हैं तभी जाकर आप सेकंड फ्रेम को सीखने के लिए रेडी होते हैं या आपको अलाउ किया जाता है। जब आप सेकंड फ्रेम सीख लेते हैं तो आपको थर्ड फ्रेम के लिए प्रमोट किया जाता है। And once you have learn the mastery और once you have the mastery of the all the three stages you will be promoted to the fourth stage. तो इस तरह से करके आपको धीरे धीरे लीनियर वे में यानी कि रैखिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैनर में आप आगे बढ़ते हैं और जो भी चीज़ आप सीख रहे हैं उसमें आप मास्टरी हासिल करते हैं। यानी कि प्राइमरी बिहेवियर के टाइम, यानी कि आप एंट्री बिहेवियर जो तो बोलते हैं हमें, ये देखिए हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं प्राइमरी बिहेवियर, यानी कि जब आपको कुछ भी नहीं आ रहा था, यानी कि जब आप नर्सरी में जाते हैं, प्ले स्कूल में जाते हैं, आपको कुछ नहीं आ रहा होता है, तो आप फ्रेम वन से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे क्लास वन में आप बहुत सारी चीज़ें फ्रेम दर फ्रेम सीखते हैं। और जैसे ही आप क्लास वन के बाद क्लास को पास करते हैं तो आपका जो टर्मिनल बिहेवियर, जिसे लास्ट बिहेवियर कहते हैं, ये होता है कि आप ए बी सी डी का ज्ञान लेकर निकलते हैं। तो प्राइमरी बिहेवियर क्या था कि हम लोगों को कुछ भी नहीं आता था। लास्ट बिहेवियर क्या था कि हमें ए बी सी डी सब चीज़ें सीख ले। कैसे सीखी? फ्रेम बाय फ्रेम। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ समझना है आपको। So in linear programming learner response are learner responses are controlled externally by the programmer sitting at a distance. तो इसमें क्या होता है, टीचर आपको गाइड करता है, आपका कुछ लेना देना नहीं होता, एक लर्नर का कुछ लेना देना नहीं होता, वो अपने मन से कुछ भी नहीं कर सकता। लीनियर प्रोग्रामिंग की ये सबसे बड़ी लिमिटेशन भी यही है और सबसे बड़ी खासियत भी यही है कि लर्नर की बहुत ज़्यादा यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट प्रोसेस में नहीं होती है सीखने की। हाँ, वो उसका एक्टिविटी ज़रूर होता है, वो सीखता तो वही है, लेकिन किस तरह से सीखेगा इस बात का डिसीजन, इस बात का कंट्रोल जो होता है इंस्ट्रक्टर के पास होता है, प्रोग्रामर के पास होता है, यानी कि टीचर के पास होता है। Linear programming is called a straight line program as the learner, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन की स्विच स्ट्रेट लाइन प्रोग्राम की कहते हैं। So program as the learner start from his initial behaviour to the terminal behaviour following a straight line. The student proceeds from one frame to another frame until he completes the program. तो जब तक वो चीज़ें सीख नहीं लेता तब तक वो एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम तक रहता रहता है। Linear program immediately reinforces the student responses that approaches the learning goal. तो सीखने की प्रक्रिया के दौरान अगर फ्रेम्स को सीखने में, वन फ्रेम से सेकंड फ्रेम में जाने में अगर आपको किसी चीज़ की कमी है, आपको लगता है कि पहले फ्रेम में आप ठीक से तैयार नहीं हैं, तो वापस तुरंत आपको पहले फ्रेम को ठीक से समझाया जाता है, तभी आपको सेकंड फ्रेम में भेजा जाता है। So responses that do not lead toward the goal go unreinforced. और ऐसी कोई भी चीज़ पहले फ्रेम को, यानी कि जब बच्चा ए बी सी डी सीख रहा होता है, तो ऐसी कोई भी एक्टिविटी जिसकी वजह से बच्चे को सीखने में हेल्प नहीं मिल रही होती है, तो उसे हम लोग अवॉइड कर देते हैं, बच्चे को वो करने से मना कर देते हैं। So each bit of learning is presented in a frame. जो भी आप सीखते हैं छोटे छोटे स्टेप्स में ही सीखते हैं। And student who has made a correct response proceed to the next frame. और जैसे जैसे बच्चा अच्छा करता जाता है उसे नेक्स्ट काम करने के लिए, यानी नेक्स्ट स्टेप में प्रोसीड करने के लिए अलाउ किया जाता है। So the all the student work through the same sequence and low rate of error is necessary to ensure continued positive reinforcement of the correct reinforce, uh, responses. तो लीनियर प्रोग्रामिंग की सबसे बड़ी विशेषता, सबसे बड़ी बेनिफिट ही यही है कि यहाँ पर हर एक स्टूडेंट सेम ही स्टेप्स फॉलो करते हैं, सेम ही तरीके से सीखते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है कि क्लास में कोई इंटेलिजेंट बच्चा है तो उसे अलग तरीके से पढ़ाया जाएगा और कोई बच्चा थोड़ा डल है तो उसे अलग तरीके से पढ़ाया जाएगा। सबको सेम फैशन में ही चीज़ें सिखाई जाती हैं। Fundamental principle of linear programming तो देख लीजिए, इसमें कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जैसे प्रिंसिपल्स ऑफ स्मॉल स्टेप्स, तो आपको लिखना होगा तो आप ये जरूर लिख सकते हैं। ये पंद्रह नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रिंसिपल ऑफ स्मॉल स्टेप, जो भी चीज़ें सीखी जाती है वो छोटे छोटे step. Principle of active responding, जो आप चीज़ें सिखाई जा रही हैं अगर आप कुछ गलत कर रहे हैं तो उसमें आपको एक्टिवली तुरंत के तुरंत उसमें रीइंफोर्समेंट दिया जाता है, आपकी गलत चीज़ों को करेक्ट करने का प्रयास किया जाता है। प्रिंसिपल ऑफ इमीडिएट कन्फर्मेशन, और अगर आप सही करते हैं तो आपको तुरंत अप्रिशिएट किया जाता है, आपके लिए तालियां बजाई जाती है, आपको मोटिवेट किया जाता है। प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ पेसिंग, अच्छी बात यह है लीनियर प्रोग्रामिंग की यहाँ किसी स्पीड की बाउंडेशन नहीं होती है। एक ही क्लास में अगर चार बच्चे हैं और वो अलग-अलग स्पीड से सीखते हैं, तो उनको अपनी स्पीड से ही सीखने की परमिशन होती है। जब तक कि वो पहला स्टेज क्लियर नहीं कर लेते तब तक वो दूसरे स्टेज में नहीं जाते। हो सकता है कि एक बच्चा एक स्टेज को एक दिन में करे तो हो सकता है दूसरा बच्चा उसे तीन दिन में करे, लेकिन जब तक पहला स्टेज आप नहीं कंप्लीट करेंगे आप नेक्स्ट स्टेज में प्रोसीड नहीं करते। यानी कि सेल्फ लर्निंग को, सेल्फ पेस्ड लर्निंग को ये प्रमोट करता है। And principle of student testing, इसमें अच्छी बात है कि हर एक स्टेज में टेस्टिंग होती है, स्टूडेंट ने क्या सीखा, क्या लर्निंग की है, इस बात को इंश्योर किया जाता है। तो लर्निंग के प्रोसेस में जो एरर होती है, यानी कि स्टेप बाय स्टेप सीखने का यही फ़ायदा है, लीनियर मेथड में सीखने का यही फ़ायदा है कि एरर्स जो आती हैं आपकी लर्निंग में वो कम होती चली जाती है। और यही तरीका है कि जो मॉन्टेसरी मेथड है या फिर आपका जो प्राइमरी स्कूल में नर्सरी क्लासेस में जो चीज़ें सिखाई जाती हैं वो बच्चा बेहतर तरीके से सीख पाता है, क्योंकि उसने एक एक एक्टिविटी के लिए बहुत सारा समय दिया होता है और जब तक वो मास्टरी नहीं हासिल कर लेता एक एक स्टेप्स की, तब तक वो नेक्स्ट स्टेप में आगे नहीं बढ़ता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लीनियर प्रोग्राम, तो आप यहाँ पे फटाफट से देख सकते हैं कि मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है लीनियर प्रोग्राम के। Linear program are export to small amount of information and proceed from one frame to another. Linear responses overtly, linear res-, uh, program respond overtly that their correct responses can be rewarded and their incorrect responses can be corrected. ये इंपॉर्टेंट है। लीनियर रिस्पॉन्सेज आर, यानी in linear programming students are informed immediately about whether or not their responses is correct, यानी कि फीडबैक भी दिया जाता है। Linear program proceed at their own pace, यानी कि सेल्फ मेसिंग, पेसिंग मेथड, ये कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स भी हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। बाकी बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ लिखी हैं, आप इनको पढ़िए ताकि आपको समझ में आए। एडवांटेजेस ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग में हम लोग देखेंगे, आ, यहाँ पे क्या है, स्टूडेंट की जो लर्निंग होती है, एडवांटेज ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग हम इस बात को ज़रूर लिख सकते हैं कि यहाँ जो लर्निंग होती है बेटर, क्योंकि कंटेंट को स्मॉल यूनिट्स में स्टूडेंट के स्पीड के हिसाब से सिखाया जाता है। जब तक इस स्टेप में बच्चा अच्छा नहीं कर लेता वो नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जाता। स्टूडेंट्स की लर्निंग में जो एरर्स आते हैं, जो एरर्स जो सीखने की प्रक्रिया में हिंड्रेंस क्रिएट कर रहे हैं, यानी कि जो लर्निंग की प्रोसेस में आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे होते हैं, उसे तुरंत इमीडिएटली सॉल्व किया जाता है, उसे रिमूव किया जाता है, जिससे कि student learn better in a laissez faire environment, यानी कि एक ऐसा लर्निंग, लर्निंग एनवायरनमेंट जहाँ की बच्चे को गाइडेंस भी दिया जा रहा है लेकिन उसको उसकी स्पीड से ही सीखने के लिए मोटिवेट किया जा रहा है। Since frame size is small in steps, it includes only one element of topic at a time. Each simple step is complete in itself and it can be taught independently and can be measured independently. Frame structure is both stimulus response तो अच्छी बात है यहाँ पर। There are four type of frame, introductory frame, teaching frame, practice frame and testing frame. तो याद रखिएगा कि यहाँ पर फ्रेम में टीचिंग की जाती है। तो अच्छी बात यह है कि छोटे-छोटे फ्रेम्स में टीचिंग करना आसान है, इवैल्यूएशन करना भी आसान है और साथ ही साथ में बच्चों की क्या लर्निंग हुई है इस बात को कंट्रोल करना भी आसान होता है। तो सबसे पहले मेन जो आपके फोर फ्रेम्स होते हैं लीनियर प्रोग्रामिंग, एक होता है आपका इंट्रोडक्टरी फ्रेम, दूसरा होता है टीचिंग फ्रेम, तीसरा होता है प्रैक्टिस फ्रेम और फोर्थ होता है टेस्टिंग फ्रेम। इन चारों फ्रेम से जब बच्चा किसी भी एक स्टेज में जब होता है उसको पार कर लेता है तो वो नेक्स्ट स्टेज में प्रोसीड करता है। Since responses in linear programming are structured responses, these controlled by the programmer and not by the learner. Therefore, immediate confirmation of the correct response provided by reinforcement, wrong responses are ignored. It is basically useful at for secondary level student, used for achieving lower objective of learning, especially for recall and recognition. Useful for student of average and below average intelligence can be, and it can be very useful for the programs of distance learning. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके एडवांटेजेस हैं, इसके लिमिटेशंस भी हैं, तो वो भी आप यहाँ देख लीजिए कि लैक ऑफ मोटिवेशन। अब क्या होता है, मज़ा नहीं आता कई बार, एक ही जैसा बोरिंग हो, एक ही काम को दस बार करना पड़ता, तो लैक ऑफ मोटिवेशन है। फ्रीडम ऑफ चॉइसेस भी यहाँ पे कम होती हैं, स्टूडेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता, he has no control over what he is going to learn and how he is going to learn. दूसरा कॉस्टली भी होता है, since the process is broken down into number of stop steps, तो क्या होता है वो कॉस्टली हो जाता है। कई बार एक ही काम को करने से काफ़ी टाइम भी लगता है, मनी भी लगता है और मैन पावर का भी रिक्वायरमेंट होता है। Blank and key terms are guessed. कई बार जो है बच्चा अगले स्टेप में पास होने के लिए, अगले स्टेप में पहुंचने के लिए गेसिंग भी करता है, जो कि कई बार लर्निंग की प्रोसेस को थोड़ा बैडली इम्पैक्ट करता है। It can be used in limited area, और ये हायर स्टडीज़ के लिए या हाई मेंटल एबिलिटी वाले स्टूडेंट्स के लिए या फिर हायर लेवल यानी college, university, PhD, research level पे लीनियर प्रोग्रामिंग इतना इफेक्टिव नहीं है जितना कि ये प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल स्टूडेंट्स के लिए। तो ये इसकी लिमिटेशंस भी हैं आपके। इसमें स्टूडेंट्स को क्या होता है कि do not get the permission to follow और यूज़ their correct potential. देखिए क्योंकि सारा कुछ टीचर के हाथ में होता है तो स्टूडेंट के पास में uh, ये फ्रीडम नहीं रहता था कि वो अपने पोटेंशियल, अपनी नॉलेज, अपनी जानकारी के हिसाब से चीज़ों को परफॉर्म करें। तो ये भी बात है। स्टूडेंट फॉलो अ रिजिड, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, student follow a rigid prescribe learning steps और program, hence sometime the process become very difficult, sometime pro process become very boring and sometime uh, learning also becomes limited.
क्योंकि जब तक आप थोड़ा इनोवेशन नहीं करेंगे, थोड़ा नया नई चीज़ें, थोड़ा क्रिएटिविटी नहीं आएगी, तो कई बार लर्निंग जो है आपकी उतनी इफेक्टिव नहीं होती है। सो डेफिनेटली इसकी लिमिटेशन ये है कि ये आपके स्टूडेंट के अंदर जो लर्निंग की प्रक्रिया होती है इसमें क्रिएटिविटी को तो कर्टेल करता है, यानी कि लिमिटेड कर देता है। इट इज़ वेरी, देखिए यहाँ पे एक चीज़ और देखना, it is very difficult to find out exactly the background of each learner, क्योंकि इसमें हर एक बच्चा एक ही चीज़ सीख रहा है, हर बच्चा एक ही एक्टिविटी कर रहा है, तो चीटिंग की भी संभावना। मान लो दस बच्चे हैं, पहले दो बच्चों ने कोई टेस्ट पास कर लिया तो हो सकता है वो दूसरे बच्चे जो उसके बाद टेस्ट देने वाले हैं उनको वो क्वेश्चन के आंसर बता सकता है, क्योंकि स्टेप सेम है, सही आंसर भी सेम होंगे, तो वो चीटिंग की भी संभावना रहती है। तो कई बार ये प्रोसेस बिल्कुल रटा रटा है, रोट मेमोराइजेशन पे भी डिपेंडेंट हो जाता है, रोट मेमोराइजेशन जैसा हो जाता है। तो इसके लिमिटेशन भी हैं आपके। इन बुक फॉर्म बहुत ज़्यादा बुकिश जैसा भी हो जाता है, और based on learning theory which were formulated by the experience conduct. और सबसे इम्पॉर्टेंट और काफ़ी जो आप इसको बोल सकते हैं कि जिसके ऊपर काफ़ी आर्ग्यूमेंट या काफ़ी बोल सकते हैं इस linear programming method की जो है क्रिटिसिज्म होती है, वो होती है कि ये जो एक्सपेरिमेंट किए गए हैं ये मोस्टली एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए गए हैं, तो ये उतने ज़्यादा इफेक्टिव भी नहीं है ह्यूमंस के साथ में। हर एक ह्यूमन के साथ में वो उसी तरह से आप यूज़ नहीं कर सकते जैसा बिहेवियर आप ह्यूमंस को चाहते हैं और जैसा बिहेवियर आपने जो है एनिमल्स में देखा है। तो ये थोड़ा सा एक क्रिटिसिज्म का पॉइंट होता है, क्योंकि यहाँ पे लीनियर प्रोग्रामिंग का जो बेसिस है वो एनिमल्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने के बाद में जो थियरी बनी है, यानी एनिमल्स के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट करने के बाद जो ऑब्जर्वेशन बना है उसके आधार पर लीनियर प्रोग्रामिंग को डिज़ाइन किया जाता है। Wrong responses are avoided in the program. So wrong responses को क्या होता है, हटा दिया जाता है, बच्चे जो कुछ भी गलत करते हैं उसको हटा दिया जाता है, फिर नया काम करने को दिया जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो बच्चा गलत चीज़ें सीख रहा है उसके लिए उसको कोई सीखने के चांसेस कम मिलते हैं। यानी कि मान लीजिए आपने चार क्वेश्चन किए, इसमें अगर एक क्वेश्चन गलत है तो आपको एक नया क्वेश्चन दे दिया जाएगा जब तक कि आप चार सही क्वेश्चन नहीं करते। तो इससे होगा ये कि जो क्वेश्चन आप गलत कर रहे हैं उसे आपको सीखने का ठीक से मौका नहीं मिलता। तो this is one of the limitations. आइए अब पढ़ते हैं ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग। जी हाँ दोस्तों, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग आखिर है क्या। देखते हैं यहाँ पे ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग क्या। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, and the founder of the branching programming is Norman A Crowder, hence it is also known as Crowdian model. It is based on the configuration theory of learning. It is a problem solving approach. It is a stimulus centered approach of learning. As the word branching means the subdivision of the stem or trunk. So the same concept is applied to the branching programming instruction also. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो लर्निंग होती है इसको हम सिर्फ एक लीनियर यानी कि सीधे सीधे स्टेप्स, लीनियर स्टेप्स में ना फॉलो करके ब्रांचिंग भी कर सकते हैं। आप लर्निंग को प्रोसेस को थोड़ा डिफरेंट पाथ से भी पूरा कर सकते हैं। The main concept of the trunk of the tree is sub divided into small concept and the further again to other minor detail of the topic. आइए इसको देखते हैं।
देखिए यहाँ पर क्या होता है, लीनियर प्रोग्रामिंग में जैसा होता था कि सिर्फ वन फ्रेम से दूसरा फ्रेम, तीसरा फ्रेम, यानी कि क्या होता है कि आप जो है लीनियर प्रोग्राम में सिर्फ frame one to frame two, frame three, frame four इस तरह से प्रोसीड करते हैं। लेकिन ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग में ऐसा नहीं होता है। ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग क्या होता है कि अगर स्टूडेंट स्टेप वन और स्टेप टू को अच्छे से समझ लेता है, अगर वो पहले से ही सीख के आया तो डायरेक्टली वो स्टेप थ्री में भी जा सकता है। अगर मान लीजिए स्टेप टू में उसको गड़बड़ हो रहा है, वो नहीं चीज़ों को सीख पा रहा है, तो वापस स्टेप वन में उसको भेज दिया जाता है। लीनियर प्रोग्रामिंग में ऐसा नहीं होता है, एक बार स्टेप वन पार करने के बाद वापस से आप स्टेप वन को नहीं सीखते। बट ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग it is possible कि अगर आप किसी स्टेप को ठीक से नहीं सीख पा रहे, यानी स्टेप मान के चलिए आप क्वेश्चन वन अच्छा कर रहे हैं, क्वेश्चन टू अच्छा कर रहे हैं, लेकिन अगर आप क्वेश्चन थ्री में बेहतर नहीं कर रहे हैं तो आप वापस क्वेश्चन टू को और क्वेश्चन थ्री को वन को अच्छे से सीख कर फिर से क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू और क्वेश्चन थ्री में वापस आ सकते हैं। तो ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग की ये खासियत है। देखिए each content frame include the following. तो ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि repeating student responses, positive confirmation, new formation and question, alternative followed by page number where the student should go next. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पर। सो, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आपको समझ में आई होगी कि यहाँ पे स्टूडेंट के रिस्पॉन्स को रिपीट किया जा सकता है और जब बच्चा अच्छा कर लेता है then he gets the positive confirmation. तो पहले ज़रूरत पड़ने पे स्टूडेंट को आप वापस रिपीट भी करते हैं, जो लीनियर प्रोग्रामिंग पॉसिबल नहीं था। दूसरा, फिर आपको पॉजिटिव कंफर्मेशन दिया जाता है जब आप एक स्टेप्स को अच्छा सीख लेते हैं, फिर नई इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाती है, फिर उस नई इन्फॉर्मेशन के साथ आपको नए क्वेश्चन मिलते हैं और जब आप उन नए क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं तो फिर आपको नए लर्निंग के लिए रेडी किया जाता है। तो आपको अल्टरनेटिव पेज नंबर्स जहाँ की आपको जहाँ जाना है या नया सीखना है वो आपको प्रोवाइड किया। तो ये स्टेप्स हैं आपके लीनियर, माफ़ करिएगा, ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग से। अब ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग में क्या होता है कि जैसे हम मान लीजिए किसी स्टेप में अच्छा नहीं कर पा रहे, मान लीजिए one two three fourth stage में पहुंचे और अच्छा नहीं कर रहे, तो वापस हमको थर्ड स्टेप सीखने के लिए या सेकंड स्टेप, जहां लगता है टीचर को कि फोर्थ स्टेज में आने तक अगर उसका सेकंड स्टेज अच्छा नहीं तो वापस वो सेकंड स्टेज में भेज दिया जाता है। तो रिपीटिंग स्टूडेंट रिस्पॉन्सेज, तो सेकंड स्टेज का स्टूडेंट जो है, मतलब स्टूडेंट वापस सेकंड स्टेज में आता है, सेकंड फ्रेम को वापस से सीखता है, यानी कि करेक्शन कर सकता है। और जो गलत चीज़ें यानी कि नेगेटिव कन्फर्मेशन, और अगर जो चीज़ें बच्चे ने गलत की हैं उस बात को नेगेटिवली कंफर्म भी यहाँ पर किया जाता है।
उसको बताया जाता है कि वाई ही इज़ रॉन्ग, जो कि आपका लीनियर प्रोग्रामिंग में मिसिंग था, उसको रीज़न नहीं बताया जाता था बल्कि उसे नया क्वेश्चन दे दिया जाता था। Further explanation in simple language, क्यों वो गड़बड़ कर रहा है, थर्ड स्टेप से वापस उसको सेकंड स्टेज में क्यों भेजा गया उसका रीज़न बताया जाता है, उसको रीज़न के साथ उसका एक्सप्लेनेशन भी दिया जाता है ताकि उस चीज़ को वो दूर कर सके, उसका जो एरर हो रहा है, जो सीखने में गड़बड़ी हो रही है, उसे वो दूर किया जाए। And further direction as to where the student should get. और एक बार जब वो सेकंड स्टेप को फिर बेहतर तरीके से सीख लेता है तो वापस से उसे फोर्थ स्टेज में डायरेक्टली भेज दिया जाता है। ऐसा नहीं कि फिर सेकंड स्टेज, फिर थर्ड स्टेज और फोर्थ स्टेज। अगर फोर्थ स्टेज से सेकंड स्टेज भेजा गया था तो अब डायरेक्टली सेकंड स्टेज से फोर्थ स्टेज भी जा सकता है, जो कि लीनियर प्रोग्रामिंग में पॉसिबल नहीं था। फीचर ऑफ ब्रांच प्रोग्रामिंग क्या है कि जो मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाता है वो थोड़े लेंदी होते हैं। So much information is provided in each step. जैसा कि आपका लीनियर प्रोग्रामिंग में होता था वहाँ पे छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किए थे, लेकिन ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग में हर एक स्टेप्स में आपको इन्फॉर्मेशन जो प्रोवाइड की जाती है वो ज़्यादा होती है, कंपेरेटिवली लार्जर होती है as compare to the linear programming frames. दूसरा, method of the student response is different that of the linear model. Student has to make choice out of this several, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन टाइप के यहाँ पे ऑप्शंस होते हैं ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग। तो अ, बच्चा उसमें से एक करेक्ट रिस्पॉन्स को सेलेक्ट करता है। Crowder hold that teaching is communicated and also concentrate his attention upon the improvement of communication. बहुत ज़्यादा फोकस रहता है कि बच्चे के साथ में टीचर का कम्युनिकेशन हो। Learner has freedom to choose his own path of action according to the background of the subject matter. Learner control the exact sequence that he will follow. Branching program की यही खास बात है कि यहाँ पे कंट्रोल जो है स्टूडेंट के पास में भी है। टीचर गाइडेंस तो देता ही है, लेकिन स्टूडेंट के पास में कंट्रोल होता है ब्रांचिंग प्रोग्राम। और यही बहुत बड़ा चेंज है कि ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग मेथड में स्टूडेंट हैज़ द कंट्रोल कि वो क्या सीख सकता है, कौन से स्टेप से सीख सकता है, और यहाँ पे उसकी क्रिएटिविटी और पोटेंशियल को भी पूरा अवसर मिलता है कि वो अपनी नॉलेज, अपने स्किल को, अपने बेहतर, अपने लर्निंग स्टाइल के हिसाब से चीज़ों को सीख सके। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे, साथ ही साथ the programmer, simultaneously the programmer has the ample opportunity to exploit the literary style. तो यहाँ पर जो सिखाने वाला है उसके पास में भी पर्याप्त समय होता है और टाइम होता है कि वो अपने स्टाइल से भी सीखे। तो यहाँ स्टूडेंट को भी फ्रीडम होता है और टीचर को भी फ्रीडम होता है। Student has more alertness and concentration of the subject matter and he is more careful. तो यहाँ पर बच्चा और ज़्यादा केयरफुली चीज़ों को सीखता है, बेहतर तरीके से सीखता है और ज़्यादा अटेंशन के साथ चीज़ों को सीखता है। Detection and concentration of error is important. तो इस मेथड में जो एरर्स की फाइंड आउट करी जाती है, जो बच्चे की पढ़ने की प्रोसेस में गलतियाँ हो रही हैं उसका फाइंड आउट जो किया जाता है वो बहुत केयरफुली किया जाता है, उनका सॉल्यूशन भी केयरफुली दिया जाता है। इसलिए ये जो लर्निंग होती है काफ़ी बेस्ट और बेहतर होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, यहाँ पे देखेंगे मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं आपके लर्निंग स्टाइल की, माफ़ करिएगा, जो ब्रांचिंग मेथड है उसकी कि frame size is large, there may be para और pages in the frame, it consist of rather long frame which is often it form in the appears और in the page of the text book pages. Student read the pages frame by frame and then respond by selecting the correct alternative in three alternative multiple choice questions. Each alternative is associated with a page number which directs the student to the another frame. Frame structure is exposition. तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो लर्निंग की जाती है आपके बुक्स के हिसाब से की जाती है। बुक्स में आपको उनको ऑप्शन दिया जाता है कि आपको क्या पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो यहाँ पर काफ़ी ऑप्शंस होते हैं आपके ब्रांचिंग मेथड में, जो कि लीनियर मेथड में आपको नहीं देखने को मिलता था। फंडामेंटल प्रिंसिपल जिस पे कि ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग डिपेंड करती है वो है यहाँ पर, ये देखेंगे principle of exposition, principle of diagnosis and principle of remediation. Exposition का मतलब कि स्टूडेंट को एक्सपोज किया जाता है सोर्सेस ऑफ नॉलेज के, जो स्टूडेंट सीखने वाला है उस कंटेंट से बच्चे को एक्सपोज किया जाता है। बच्चा जब सीखता है उसमें अगर कोई एरर होता है, कोई प्रॉब्लम होती है तो उसकी डायग्नोसिस की जाती है और फिर उसका रेमेडी भी किया जाता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं आपके ब्रांचिंग प्रोग्रामिंग के। द एरर ब्रांचिंग देखें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे एडवांटेजेस को आप थोड़ा सा अपने हिसाब से देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे जस्ट अभी स्किप कर रहा हूँ वीडियो को ताकि आप जो है जल्दी से इस टॉपिक को क्लियर कर लीजिए। इसका पीडीएफ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप इसे यूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पर।